उवेसी का अब नया सियासी दाओं राहुल गांदी को क्यों बताया बाबा पियम मोदी के लिए क्यों कही ये बात गुजराद भे अपना सियासी वर्चस व कायम करने गए अब उवेसी ने चुनाव के दोरान तमाम तरह के दाव आजबाएं हर बार की तरह मुसलिम कार्ड खेला कॉंगरेस को टार्गेट किया और तो और 2002 दंगों के जरिये बीजेपी को भी घेरने की कोशिश की लेकिन इस चुनाव में उने कोई खास सफलता नहीं मिली गुजराद की जनता ने ओवेसी और उनकी पाठी AIM-AIM को पूरी तरह से नकार दिया जिसके बाद अब ओवेसी ने कॉंगरेस खास तोर पर राहूल गांदी को निशाने पर लिया है एज़न्डा आज तक पर असफलत दिन ओवेसी ने कॉंगरेस नेता राहूल गांदी को बाबा बता दिया ओवेसी ने कहा कि गुजराद में कॉंगरेस की इतनी बुरी हार हुई है कॉंगरेस वहां क्या कर रही थी साथ उन्होंने कहा कि राहूल गांदी पूरे भारत में बाबा बंकर पैदल पैदल फिर रहे हैं पार्टी के परती उनकी कोई जिम्यदारी है ये उनको खुद टाय करना होगा वहीं OVC ने राहूल गांदी पर करारा तंज कसते हुए कहा कि किसी ने अच्छा कहा है कि इनको हिमाचोल नहीं बुलाया गया वरना वहाँ पर भी कॉंग्रेस गुजरात की तरह हर जाती AIM अध्यक्ष OVC गुजरात चुनाव के बाद सीधे यूपी उप चुनाव के नतीजों पर पहुँचे फिर समाजोदी पाटी और प्रदान मंत्री मोदी पर भी तंज कसा OVC ने कहा कि आजम खा क्यों चुना भारे अकलेश की पतनी डिमपल यादफ क्यों जीत गई RLD का कैंडिडेट क्यों जीत गया हम तो नहीं लड़े वहीं BJP की जीत को लेकर OVC ने कहा कि इन सब का क्रेडिट प्रदान मंत्री नरेंद मोदी को देना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने भारेत की मेज़ोरिटी की दुख्ती रख को पकड़ लिया है और ये लोग समझ नहीं पा रहे हैं वहीं OVC ने कहा कि मुस्लिमों को ये ख्वाब दिखाया जाता है कि आप इन्हें हरा नहीं पाएंगे मोरबी में 140 से जादा लोगों की मौत हुई लेकिन फिर भी BJP जीत गए बिल्किस बानो के रेपिस को जिसने संसकारी कहा वो भी जीत गया ये चीज हमें समझने की ज़रत है साथी OVC ने कहा कि हम ये आज नहीं तो कल जरूर समझेंगे लेकिन जब तक नहीं समझ रहे हैं तब तक देश का नुकसान कर रहे हैं असुदोदेन OVC की पाटी AIM-AIM कई राज्यों में कम सीटों पर चुनावी मैदान में उतरती है जाती समिकरन के जरूए AIM-AIM, UP में समाजवादी पाटी, बिहार में आरजवेडी और गुजराद में कॉंग्रेस को थोड़ा नुकसान पहुचा सकी है जिससे बीजेपी को ज्यादा फायदा हुआ है इस लिहाज से कॉंग्रेस और सभी विपक्षिदल अकसर OVC को बीजेपी की बी टीम कहते हैं जबकि बीजेपी और प्रधान मंत्री को लेकर अकसर OVC तीखी बैयान बाजी करते रहते हैं और बीजेपी भी खुल कर उनका और उनकी नीतियों का विरोध करती है लेकिन इन सब के बीच 102 OVC का PM मोधी को क्रेडिट देना सियासी माना जोया रहा है और इसे सियासी दाउं की रूप में देखा जोया रहा है तो दर दूसरी तरफ कॉंग्रेस पालिटी पर निशाना साधना और सीधे राहूल गांदी को भी टार्गेट करने के कई सियासी माने निकाले जा रहे हैं इस खबर में फिलाल इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ